जब हम राष्ट निर्माण में हिंदी की भूमिका की बात करते हैं तो ये बात हमें सोचना पड़ेगी कि हिंदी सिर्फ भाषा नहीं है हिंदी संस्कृती संस्कार और परिवेश भी है आप में से बहुत सारे लोग या सभी लोग शेतर में जाएंगे फील्ड में जाएंगे काम करने जाएंगे गाओं में जाएंगे चोटे चोटे कस्बों में जाएंगे और उन गाओं में, कजबों में, वहां के रहने वाले लोगों के पास, जो भाशा है वो उनकी अपनी भाशा है और अगर आप उनके साथ उनकी अपनी भाशा में समवाद करते हैं, तो आपके लिए बहुत सारा काम बहुत आसान हो जाता है, बहुत सुगम हो जाता है जब बातें बिगडने लगें, जैसा होता है कभी-कभी, जब बढ़ने लगे कठनाईयां जैसा होता है कभी-कभी, जब आमदनी लगे घटने और खर्चे हों हजार, हसना चाहो तब भी तनाओ बना रहे लगातार, कोई भी कदम उठाने से पहले, जब पड़े बार-बार सो पढ़ने से नहीं सिखते हैं, जितना आप सुनेंगे और जितना बोलेंगे उससे भाषा आती है, और भाषा इतनी अपने अंदर एक आत्रसाथ हो जाती है, कि आप उनकी तरह बन जाते हों, तो आज के तारिक पर इसी मेरी परिस्तिती है, कि सौरास्टर के लगबग गाओं तक मैं पहचान सकता हूं कि विक्ति कौन सा गाओं का है, जोशी जी का जो हमें जे संदेश था, यही है कि किस तरह से हम लोग एक जूट हो सकते, लैंग्वेज, भाषा को एक जूट होने के मार्यम कैसे बना सकते, इसके बारे में हमको सोचना चाहिए.